Hi students, welcome back to Shom's IAS. जैसा कि आप सबको आइडिया ही है कि हम पिछला चैप्टर ख़त्म कर चुके हैं, आज हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं which is banking and finance. इससे पहले अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जो पहली बार इन वीडियोस को देख रहा है तो मैं उससे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को यहाँ से ना देखने के बजाय आप प्लेलिस्ट का यूज़ कीजिए और शुरू से ये वीडियोस को देखिए ताकि आपको सारे के सारे टर्म समझ में आ जाए। इससे पहले कि जो लेक्चर थे अगर वो अच्छे से समझ में आ जाएगा तो ये लेक्चर भी उसके साथ कंटिन्यूटी में ही गो थ्रू करेगा, जो आपको अच्छे से समझ में आएगा, I mean to से, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं banking and finance. Okay, so banking and finance के अंदर कुछ टॉपिक्स रहेंगे जो हम टॉपिक्स कवर करेंगे, which is पहले टॉपिक्स, कुछ टॉपिक्स हम कवर करेंगे इसके अंदर, जैसे रोल ऑफ RBI क्या होता है, रोल्स ऑफ RBI, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये डिस्कस करेंगे। ओके, इसके बाद है concept of liquidity, concept of concept of liquidity, this is also very important topic. Next CRR and SLR, cash reserve ratio and statutory liquidity ratio, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रिजर्व होते हैं, ठीक है। अब इसके साथ एक और आता है, ओके, इसको यहाँ नहीं लिखेंगे, पहले ये दोनों ही करेंगे, फिर उसके बाद आ जाएंगे नेक्स्ट में रेपो, रिवर्स रेपो, ठीक है, रेपो और रिवर्स रेपो क्या होता है ये देखेंगे। और इसी के साथ ही यहाँ पर एक और चीज़ लगेंगे, marginal standing facility, marginal standing facility rate. कई जगह आप ऐसा भी देखोगे, इसे इसे ऐसा लिखा होगा M S F R, M S F R rate, right. तो इसमें ये जो रेट होता है ना उसको इंक्लूड किया गया होता है, बट यहाँ पर हम इंक्लूड नहीं कर रहे because rate तो ये सारे ही है, है ना। नेक्स्ट ओपन मार्केट ऑपरेशन, आज हम इतना ही करेंगे, ठीक है। मुझे लगता है कि इतने में ही आ, हमारा काफ़ी टाइम निकल चुका होगा एक्सप्लेन करते हुए, इतना काफ़ी है। ओके, <clears throat> तो चलिए फर्स्ट शुरू करते हैं। फर्स्ट है रोल्स ऑफ RBI. ओके, देखो RBI है क्या बॉस, है ना, आपने सुना, सु, काफ़ी बार सुना होगा RBI RBI. RBI असल में सेंट्रल बैंक है, ठीक है। RBI is a Central bank of India. अब सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कैसे, यहाँ पर समझने की कोशिश करो। जैसे यूएस में भी एक बैंक है जो उनका स्टेट, पूरे, जैसे यूएस में ना स्टेट्स बोलते हैं, ठीक है, तो जो पूरे यूएस का बैंक है उसको बोलते हैं फेडरल बैंक, फेडरल बैंक। तो ये फेडरल बैंक यूएस का सेंट्रल बैंक है, जैसे RBI इंडिया का है। उसके अलावा यूके का बैंक है bank of England, bank of okay. UK के अलावा यूरोपियन यूनियन भी बहुत, यूरोपियन यूनियन भी बहुत इम्पोर्टेंट है, okay. European Union, European Union के बैंक का नाम है <clears throat> यूरोपियन यूनियन के बैंक का, यूरोप यूरोप के सेंट्रल बैंक का नाम है central bank of Europe, central bank of Europe, ठीक है। और कौन से मेन मेन बैंक बचते हैं? एक चलो ये हमारा नेबर है उसे लिख लेते हैं, चाइना। हाँ, चाइना के सेंट्रल बैंक का क्या नाम है? पीपल्स बैंक ऑफ चाइना, ठीक है, पीपल्स बैंक ऑफ चाइना। इसके अलावा आ, पाकिस्तान एक और नेबर है हमारे, पाकिस्तान के बैंक का नाम है state bank of Pakistan, <clears throat> okay. तो ये याद रखना, ये हमारे आसपास के देश और कुछ मेन सेंट्रल बैंक का नाम है। एक बार पढ़ लेना, इसे कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, कभी आपसे पूछेगा नहीं, बट समटाइम जैसे इकोनॉमी के न्यूज़ में है ना, न्यूज़पेपर पढ़ते वक्त आपको ये बैंक के बारे में आ रहा होगा तो थोड़ा इंटरेस्ट बनेगा, बिकॉज आप जानते होंगे इनके बारे में, ओके। तो चलिए कुछ रूल देखते हैं। तो RBI क्या करती है? RBI पॉलिसी बनाती है। एक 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 टर्म है बाय मॉनेटरी पॉलिसी, है ना, बाय मॉनेटरी पॉलिसी। इसे बनाया जाता है मॉनेटरी पॉलिसी कमीशन के द्वारा, ठीक है। इस कमीशन के जो हेड होते हैं वो होते हैं RBI के गवर्नर, ठीक है, RBI के गवर्नर इसके हेड होते हैं। अच्छा, ये मॉनेटरी पॉलिसीज़ का क्या मतलब है? मॉनेटरी पॉलिसीज़ के देखो, मतलब it is something like the policy of the money making by the RBI, और you can say by the is is the way to control money in the market, right. कैसे मैं क्या बोलना चाहता हूँ, it's the way of controlling, ठीक है। ये क्या करता है RBI, मान लो यहाँ पर RBI है, RBI क्या करेगा, मनी को कंट्रोल करेगा। कैसे? देखो, RBI से पैसे लेते हैं बैंक्स, ठीक है। अब ये बैंक्स अपने से किसको देंगे, पब्लिक को पैसा देंगे, ठीक है। अब पब्लिक क्या करेगी इन पैसे का स्पेंड, या फिर टर्म्स लिखते हैं परचेज। परचेज करेगी तो क्या होगा, डिमांड और सप्लाई बढ़ेगा। डिमांड एंड सप्लाई बढ़ेगा तो क्या होगी, प्रोडक्शन, है ना, प्रोडक्शन बढ़ेगा। अब प्रोडक्शन बढ़ा तो क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट एक दूसरा नज़रिया है पर। अच्छा, अब यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट को मैं अभी बाद में समझाऊंगा, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ ताकि आपको टर्म समझ में आ जाए। इसकी सब दिक्कत ही है यार। ओके, तो जैसे प्रोडक्शन होगा, प्रोडक्शन के बाद क्या होगी, ग्रोथ, है ना। अब देखो इसमें क्या हो रहा है, RBI ने यहाँ पर कुछ अपनाया, ठीक है, पॉलिसी अपनाई। पॉलिसी को इन्होंने क्या नाम दिया, चीप मनी पॉलिसी, है ना। चीप मनी पॉलिसी का क्या मतलब है, पॉलिसी जो है बहुत चीप प्राइस में, पॉलिसी में पॉलिसी ऐसी बनाई कि सभी को बहुत चीप प्राइस में पैसा मिला, तो बैंक के पास पॉकेट साइज बढ़ गया, तो बैंक भी बहुत इजीली लोन दे देगी पब्लिक को। पब्लिक जब इजीली लोन लेगी तो वो क्या करेगी उस पैसों का, है ना, स्पेंड करेगी ना मार्केट में, तो इसका मतलब कुछ परचेजेस करेगी। अब परचेजेस करेंगे तो मार्केट के अंदर डिमांड एंड सप्लाई में चेंज आएगा, डिमांड एंड सप्लाई में चेंज आएगा तो प्रोडक्शन भी बढ़ेगा। अब प्रोडक्शन के बाद क्या होता है, कंपनी का ग्रोथ भी होता है। और हमेशा याद याद रखना, जो जब कंपनी का ग्रोथ होगा वो हमेशा इक्वल होता है इन्फ्लेशन के साथ, ठीक है, ओके। जैसे ही ग्रोथ हो जाएगा वैसे ही इन्फ्लेशन भी बढ़ना शुरू हो जाता है। इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, फिलहाल तुम ये कॉन्सेप्ट को समझो। अब यहीं पर मैं एक और चीज़ बताता हूँ आपको, सेम ऐसे ही एक, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। अब इस यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक दूसरी पॉलिसी अपनाएगी, ठीक है। पहले सेम करते हैं, यहाँ पर बैंक्स होंगे, ठीक है, और बैंक्स के बाद क्या होगी, पब्लिक। पब्लिक के पास पैसा आता है, पब्लिक के पास पैसा आने के बाद पब्लिक उसे परचेज करती है, परचेजेस करेगी। परचेजेस करने के बाद पब्लिक के वजह से क्या होगा, डिमांड और सप्लाई में चेंज, सप्लाई के चेंज में चेंज आएगा। अगर डिमांड बढ़ रही है तो सप्लाई भी बढ़ेगी, अगर ये दोनों बढ़ रहे हैं तो क्या होगा, प्रोडक्शन, प्रोडक्शन में भी चेंज आएगा। प्रोडक्शन में चेंज आया तो ओवरऑल क्या होगी, कंपनी की या फिर इकोनॉमी की ग्रोथ होगी, राइट। सो ये, ये सारी चीज़ें हैं, प्रोडक्शन और देन ग्रोथ। अब कॉन्सेप्ट समझो, यहाँ पर क्या किया RBI ने, डियर मनी, डियर मॉनेटरी पॉलिसी अपनाई, dear money policy. Dear money policy का मतलब है कि अब पैसा बहुत प्यारा है, जो भी चीज़ बहुत प्यारा होती है वो इजीली नहीं दी जाती। अब RBI यहाँ पर डियर मनी पॉलिसी के अंदर रेट्स को बढ़ा देगा। RBI ने रेट्स को बढ़ा दिए तो बैंक भी क्यों लेंगी ज़्यादा रेट में, उनको पता है कि मैं आगे रेट बढ़ाऊंगा तो पब्लिक भी पैसे नहीं लेगी, है ना। तो यहाँ पर डिमांड पब्लिक भी कम हो जाएगी। अगर पब्लिक कम ले रही है पैसा तो मार्केट के अंदर पैसा कहीं ना कहीं कम होगा, है ना, जिसके वजह से परचेजेस गिर जाएंगे, राइट। सॉरी ये उल्टे बना रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो क्या होगा, बैंक के पास पैसा कम आएगा तो पब्लिक भी पैसा कम लेगी, तो परचेजेस गिर जाएंगे। परचेज गिरेंगे तो डिमांड एंड सप्लाई भी गिर जाएगा। डिमांड एंड सप्लाई गिरेगा तो प्रोडक्शन भी गिरेगा, क्योंकि कोई खरीद ही नहीं रहा होगा तो प्रोडक्शन का क्या करेंगे, है ना, उसके वजह से ग्रोथ भी कम, कम हो जाती है, ठीक है। ये है प्रैक्टिकल तरीका। अब प्रैक्टिकल का इम्पैक्ट बताता हूँ, ठीक है। ये तो मैंने प्रैक्टिकल बताया, अब इसी के ऊपर मैं आपको बताता हूँ कि इम्पैक्ट कैसे होता है, ठीक है, कि मतलब असल में काम कैसे करती है, ठीक है। सो ओके, अब यहाँ पर देखो, मान लो यहाँ पर एक पेटी एप्पल है, ठीक है, एक पेटी एप्पल्स है जिसकी मार्केट में कीमत चल रही है वन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अब ये इसीलिए चल रही है क्योंकि यहाँ पर और भी पेटीज़ हैं, ठीक है। तो सभी की मार्केट में क्या है, one thousand rupees is equal to one box, ऐसा चल रहा था और सभी लोग इसको अच्छे से परचेज भी कर पा रहे थे। एक दो तीन चार, तो यहाँ पर डिमांड भी ठीक है, एक दो तीन चार, ओके, ये चार लोग यहाँ पर डिमांड भी कर रहे हैं और इसी हिसाब से ये चीज़ बिकती भी रहेगी, तो यहाँ पर कोई दिक्कत है नहीं। अब होता क्या है, मान लो किसी वजह से यहाँ पर जो सप्लाई है उस पर कुछ कमी आ जाए, है ना, सप्लाई में कमी आ गया तो अब एक ही पेटी बचा मार्केट में, पर डिमांड तो तीन है, तो यहाँ पर डिमांड क्या है, डिमांड हाई है और सप्लाई क्या है, कम है। अब इसकी वजह से क्या होगा, जो एक हज़ार का, जो यहाँ पर ट्रेडर है जो एक हज़ार का बेच रहा है, इनको पता है कि ये चार लोग हैं, इनमें कंपटीशन है, तो मैं एक हज़ार का नहीं इसको पाँच हज़ार का बेचूंगा, क्योंकि डिमांड है तो ये पाँच हज़ार की बिकेगी भी, राइट। अब ये जो एक हज़ार का प्रोडक्ट है, जो वन थाउजेंड का प्रोडक्ट है, ये हाइक हो गई इसकी प्राइस, और ये हाइक होके कितनी हो गई, ये हो गई फाइव थाउजेंड रुपीज़, है ना। अब ये जो हाइक हुआ इसी चीज़ को बोलते हैं इन्फ्लेशन, राइट। अब इस इन्फ्लेशन को काउंटर करने के लिए क्या किया जाएगा, अब इस इन्फ्लेशन को काउंटर तो करना पड़ेगा कि नहीं भाई। अब ये इन्फ्लेशन को काउंटर करने के लिए यहाँ पर कुछ स्टेप लेगी RBI, देखेगी अरे ये प्राइस तो बहुत बढ़ रहा है, लोगों के पॉकेट में पैसा है नहीं, है ना, सॉरी यहाँ पर RBI का रोल नहीं है, ओके। तो यहाँ पर क्या करेगा, अब आप सोच के देखो कि यहाँ पर क्या ऐसा चीज़ किया जाता है कि चीज़ों को बराबर कर दिया जाए। तो यहाँ पर गवर्नमेंट का रोल है, ठीक है। अब ये RBI वाला रोल नहीं है, गवर्नमेंट वाला समझा रहा हूँ, इसके बाद मैं RBI पे आऊँगा, ठीक है। अब यहाँ पर गवर्नमेंट क्या कर सकती है, गवर्नमेंट कर सकती है बांग्लादेश से, ठीक है, या फिर पाकिस्तान, या फिर जो अपने आसपास की कंट्रीज़ है, है ना, यहाँ से कुछ इंपोर्ट करवा ले, सो दैट कि यहाँ पर वापस एक पेटी, दो पेटी, तीन पेटी और चार पेटी हो जाए। अब जब यहाँ पर क्वांटिटी वापस इतनी ही हो जाएंगे तो ये लोग जो एक्स्ट्रा पैसे देने के लिए तैयार हो रहे थे वो लोग एक्स्ट्रा पैसा नहीं देंगे और वापस ये प्राइस यहाँ पर वापस चला है। कोई भी पाँच हज़ार रुपये देने के लिए तैयार नहीं होगा। अगर ये बोलेंगे ठीक है तो पाँच हज़ार का दे रहा है तो मैं तेरे से लूँगा ही नहीं, मैं यहाँ से यहाँ से इस बंदे से लूँगा जिसके पास पेटी आ गया है, है ना। तो वापस इनके पास जब ऑप्शन हो जाएगा तो ये प्राइस वापस से नीचे हो जाता है। ये तो किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उन्होंने क्या किया, इंपोर्ट करके मार्केट के अंदर क्वांटिटी बढ़ाया। समझ में आया? यहां पर क्वांटिटी इंक्रीज और डिक्रीज की वजह से इन्फ्लेशन को कंट्रोल में किया। ये तो थी गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव से काम, है ना। अगर RBI ने करना होगा तो क्या करेगा, यहां पर सोच के देखो। अब RBI क्या करेगा, यहां पर मान लो कि चार डब्बे हैं, सेम ऐसे ही बता देता हूँ, दो तीन चार, है ना। और रेट क्या चल रहा था, वन के, ठीक है, is equal to one box. अब यहाँ पर एक दो तीन चार बंदे थे, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, जब यहाँ पर ना किसी भी वजह से ये तीन पेटियां एब्सेंट थे तो इसने सोचा कि क्यों ना मैं इसका प्राइस बढ़ा दूं, तो इसने इसको फाइव के कर दिया, पाँच हज़ार रुपये कर दिया, है ना। अब पाँच हज़ार करने के बाद ये इन्फ्लेशन इस तरीके से बढ़ गया। ये तो पाँच हज़ार रुपये तो बहुत ज़्यादा है ना बॉस, ये तो इन्फ्लेशन है, है ना। अब इस इन्फ्लेशन को ये बंदा तो खरीद पाएगा क्योंकि पैसे वाला है, बाकी के तीन बंदे क्या करेंगे, ये तो भूखे मरेंगे ना। तो ऐसे केस में यहाँ पर RBI भी अपना रोल प्ले करती है। यहाँ से गवर्नमेंट तो कर ही रही है, RBI भी अपना रोल प्ले करेगी। RBI क्या करेगी, यहाँ पर डियर मनी लाएगी, डियर मनी पॉलिसी लेके आएगी। अब डियर मनी पॉलिसी की वजह से जो रेट्स हो जाते हैं वो बढ़ जाते हैं, डियर मनी पॉलिसी में रेट्स इंक्रीज हो जाते हैं। तो बैंक के पास अब पैसा ज़्यादा नहीं होगा, बैंक के पास पैसा ज़्यादा नहीं होगा तो बैंक क्या करेगी, कस्टमर्स को भी पैसा नहीं देगी, ठीक है, सॉरी परचेजर्स को, जो भी परचेज कर रहे होंगे उनको भी पैसा कम मिलेगा। अब यहाँ पर तो मैं एक यूनिट की बात कर रहा हूँ, किसी भी तरीके से बैंक में अगर इन्वॉल्वमेंट होता है, बैंक का इन्वॉल्वमेंट होता है तो ये यूनिट में होगा, काफ़ी सारे सेब खरीदना होगा, तो इसने सोचा होगा कि मेरे पास पचास हज़ार रुपये है, पचास हज़ार में और बैंक से ले लूँगा, उस वजह से मैं ये पेटी को खरीद पाऊंगा, है ना। तो ऐसा करके कोई यहाँ से ये भी खरीद सकता था, ये भी खरीद सकता था, ये भी खरीद सकता था, तो इन्फ्लेशन बढ़ता ही रहता बार बार। तो गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, जो खरीद पा रहे हैं वो तो ठीक है, पर दूसरों वालों के लिए रास्ता बिल्कुल बंद कर दिया, है ना। अब ये क्या किया, परचेज, परचेज नहीं कर पाएगा। अब परचेज नहीं कर पाएगा तो उसके वजह से क्या होगा, डिमांड और सप्लाई में भी गिरावट नजर आएगी। डिमांड एंड सप्लाई में गिरावट नजर आएगी तो प्रोडक्शन भी गिरेगा, ठीक है, प्रोडक्शन भी गिरेगा तो ग्रोथ भी गिरेगी, है ना। तो ऐसे में क्या करता है RBI ने, क्या किया, जैसे ही रेट है कम कर दिया तो परचेज की रेशियो भी बढ़ गया, क्योंकि उस, तो इनके पॉकेट में जो पैसे थे ना, असल में वो पैसों की वैल्यू गिरा देता है RBI रेट्स को बढ़ाकर, क्योंकि मार्केट में इजीली पैसे अवेलेबल नहीं है। तो ये लोग क्या सोचेंगे, ये लोग सोचेंगे कि ये लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि मेरे पॉकेट में सौ रुपये है, है ना, अभी मैं ऐसा करता हूँ कि ये सौ के सौ रुपये को खर्च कर सकता हूँ, यस, क्योंकि मुझे जब पैसों की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं RBI से ले लूँगा, है ना, ये ऐसा सोच रहा होगा, क्योंकि उस टाइम तो रेट कम थे। बट अब RBI ने क्योंकि रेट बढ़ा दिए, ये, ये जितने आसानी से इस सौ रुपये को खर्च कर सकता था ना, अब नहीं करेगा, अब ये सोचेगा इसको खर्च करने से पहले, समझ रहे हो। ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन में पैसे तो आपके पॉकेट में उतने ही है बॉस, है ना, बट RBI के इस एक स्टेप की वजह से आपके उस पैसों की कीमत में बढ़ोतरी हो जाती है। आज जो आपको सौ रुपये दिख रहा है, अगर आपको पता हो कि आप इस सौ रुपये को खर्च करोगे भी कोई बड़ी बात नहीं है, आपको फिर से मिल जाएंगे, तो आप इजीली उसको खर्च कर दोगे। अगर आपको पता चले कि वो पैसे बहुत इजीली नहीं मिलने वाले, तो आप उसको खर्च करने से पहले सोचोगे, समझ रहे हो। तो ये, ये पॉइंट है। तो यहाँ पर RBI ने क्या किया, इनके पॉकेट के पैसे को कंट्रोल कर दिया। अब जब पैसे, पैसे यहाँ पर मनी कंट्रोल हो गया, यहाँ पर मनी कंट्रोल हो गया, तो अब ये जो पाँच हज़ार में बेचने वाला है ना, इसको लगा यार एक आधा पेटी तो निकल गया, पर अब तो मार्केट में इतने लोग है ही नहीं जो इसको लेंगे, है ना, कोई ले ही नहीं रहा है, तो ये क्या कर देगा, अपने प्राइस को कम कर देगा। क्या हुआ, परचेजर नहीं है तो डिमांड एंड सप्लाई में क्या हुआ भाई, डिमांड एंड सप्लाई में चेंज आया, वो गिरा, है ना, प्रोडक्शन भी गिरा। तो इसमें क्या हुआ कि ये अपने प्राइस को नीचे गिराएगा, प्राइस को नीचे गिरा के वापस धीरे धीरे वो एक हज़ार में आ जाएगा। अब ये लोग अब वापस से अफोर्डेबिलिटी में आ चुके हैं, अब, अब ये लोग आराम से पैसे देंगे और वहां से यूनिट उठाएंगे, समझ आए। तो इस तरीके से RBI भी अपने कंट्रोल में पैसे, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है और गवर्नमेंट बैंक भी अपने पर्सपेक्टिव से अपने तरफ में खेल खेलती है, जिस वजह से इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जा सकता है। I am sure कि आपको यहाँ पर ये चीज़ समझ में आया कि RBI मॉनेटरी पॉलिसीज के साथ किस तरीके से खेलती है। आप थोड़ा कॉन्सेप्ट के साथ आपको ये चीज़ समझा देता हूँ, है ना। सो RBI का जो मॉनेटरी पॉलिसी है ना, दो तरीके से होता है, है ना।
Monetary policy. RBI के मॉनेटरी पॉलिसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर दो तरीके के रेट्स होते हैं, एक चीप मनी, एक डियर मनी। ठीक है, चीप मनी का मतलब है यहाँ पर rate of interest by Reserve Bank of India is low. Rate of interest जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लगाती है वो बहुत कम रखती है। ठीक है, अब यहाँ पर सेम इसका अपोजिट होता है, rate of interest by Reserve Bank of India is high. ठीक है, तो ये पॉइंट याद रखना। ठीक है, यार ये पेन इतना इंटरेस्ट, ओके, तो ये दो तरीके से बोलता है, डियर मनी पॉलिसी और चीप मनी पॉलिसी, दो तरीके से बनाया चलता है। ओके, अब ये जो मनी पॉलिसी बनाई जाती है ना, ये मॉनेटरी पॉलिसी कमीशन के द्वारा बनाई जाती है। ठीक है, इसको याद रखना। मॉनेटरी पॉलिसी तो आप समझ गए, बट इससे ही मिलता जुलता आप लोगों ने एक और नाम सुना होगा, फिस्कल पॉलिसी। मॉनेटरी पॉलिसी बनाई जाती है government reserve bank of India के द्वारा, फिस्कल पॉलिसी बनाई जाती है गवर्नमेंट के द्वारा। गवर्नमेंट में भी स्पेसिफिकली कौन सी, फाइनेंस मिनिस्ट्री, फाइनेंस मिनिस्ट्री। ठीक है, फाइनेंस मिनिस्ट्री कंट्रोल करती है फिस्कल पॉलिसी। अब याद रखना, ये जो फाइनेंस मिनिस्ट्री फिस्कल पॉलिसी बनाती है, इसमें जो इनका फाइनेंशियल ईयर होता है ना, वो फाइनेंशियल ईयर ईयर क्या होता है, किसी को पता है? ये होता है first of July to thirty first of June. और जो नॉर्मल होता है वो तो सबको पता ही होगा, नॉर्मल होता है first April to thirty first March, ठीक है, ये नॉर्मल होता है। ये RBI, RBI का जो फाइनेंशियल ईयर है इसको याद रखना है आपने, ठीक है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर RBI कौन, RBI ना कुछ डिनोमिनेशन को कंट्रोल करती है। डिनोमिनेशन कंट्रोल बाय RBI. अच्छा, डिनोमिनेशन कंट्रोल बाय RBI का क्या मतलब है? डिनोमिनेशन क्या मतलब सारे पैसों को कंट्रोल नहीं करती? यस, सभी पैसों को कंट्रोल नहीं करती है RBI, कुछ पैसों को कंट्रोल करती है। जैसे कुछ डिनोमिनेशंस कौन-कौन से हैं यहाँ पर, टू रुपीज़ नोट, फिर five, ten, twenty, fifty, hundred, two hundred, five hundred और टू थाउजेंड, जो कि धीरे धीरे बंद हो रहा है, है ना। ये डिनोमिनेशन है बेसिकली, ये सारे के सारे होते हैं नोट्स। और याद रखना इन नोट्स को कंट्रोल करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके अलावा अगर बात की जा रही है coins plus one rupees note की, उसे RBI कंट्रोल नहीं करता, उसे RBI कंट्रोल नहीं करता। हाँ, RBI क्या सर्कुलेट करता है? अगर ऐसा बोला कि एक रुपए है और एक रुपए के नोट और कॉइन्स को कौन सर्कुलेट करता है? सर्कुलेट, सर्कुलेट मतलब मार्केट में सर्कुलेट इधर उधर करता कौन है? उसमें RBI, यस, RBI सभी डिनोमिनेशन को सर्कुलेट करता है, पर कंट्रोल सिर्फ वो इस डिनोमिनेशन को करता है और इन्हीं डिनोमिनेशन को छापने का अधिकार RBI के पास है, है ना। तो बाकी के रेस्ट का क्या सर? यहाँ पर जो वन रुपीज नोट है, वन रुपीज नोट और कॉइन्स, इनका क्या हिसाब किताब है फिर? ठीक है, इसको करती है फाइनेंस मिनिस्ट्री, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्ट्री दोनों को कंट्रोल करती है। और एक रुपए के नोट में होता है फाइनेंस फाइनेंस सेक्रेटरी का साइन, ठीक है। बट यहीं पर बाकी के जितने भी डिनोमिनेशन है यहाँ पर किसके साइन होते हैं भाई, यहाँ पर किसके साइन होते हैं, यहाँ पर होते हैं गवर्नर ऑफ RBI, ठीक है। ये चीज़ आपने याद रखना है, ठीक है। एक रुपये के नोट में फाइनेंस सेक्रेटरी के होते हैं और बाकी के सभी डिनोमिनेशन में RBI के गवर्नर के, ठीक है। और कॉइन्स में तो कोई साइन होते नहीं है, ठीक है। अब इसको याद रखना। अब जब सर्कुलेशन की बात आए ना, सर्कुलेशन ऑन मार्केट, तो ये जो सर्कुलेशन ऑफ मार्केट है इसका राजा सिर्फ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अब इनको भी सर्कुलेट करेगा और इनको भी सर्कुलेट करेगा, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज करने के लिए समटाइम UPSC में इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक है। I am sure आपको यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई है। इसके बाद कुछ और रूल्स है RBI के, जैसे RBI को और बोला जाता है bankers of government, bankers of government. अब बैंकर्स ऑफ गवर्नमेंट क्यों बोला जाता है भाई? बैंकर्स ऑफ गवर्नमेंट इसीलिए बोला जाता है क्योंकि RBI, RBI हमेशा हेल्प करती है गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की हेल्प करती है फाइनेंसेस प्रोवाइड करने के लिए। फाइनेंसेस प्रोवाइडिंग में हमेशा हेल्प करती है। अब दूसरी बात इसमें एक और इम्पोर्टेंट है, मान लो कि गवर्नमेंट को एक ज-, एक कंट्री है यहाँ पर एक्स वाई जेड, इससे इन्होंने क्या कर दिया, ये एयरक्राफ्ट खरीद लिए, ठीक है, ये एयरक्राफ्ट खरीद लिया, ठीक है, बोइंग का एयरक्राफ्ट खरीद लिया मान लो, या फिर रफाल खरीद लिए। अब ये रफाल खरीदने के लिए, ये रफाल जो तो ये तो ये तो इंडिया की तरफ मूव होंगे, है ना। अब यहाँ से अब यहाँ से इंडिया से इधर को भी तो कुछ मूव होगा, चीज़ें तो दोनों तरफ से आती है और जाती है ना। तो यहाँ पर हम जो पैसा देंगे, मनी देते कि नहीं हम इन लोगों को, है ना, और ये यूनिट हमको दे रहे हैं, ये जो पैसा है ये भेजेगा कौन इधर पर? क्या एसबीआई, पीएनबी? नहीं, ठीक है, ये नहीं, ये काम करता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसीलिए इसे बैंकर्स ऑफ गवर्नमेंट भी बोला जाता है। चाहे आपने कहीं पर भी पैसे देने हैं, ये तो एक एग्जांपल मैंने बता दिया, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का काम यही करता है, ठीक है। नेक्स्ट बैंकर्स ऑफ बैंक भी बोलते हैं इसे, बैंकर्स ऑफ बैंक। अब बैंकर्स ऑफ बैंक का क्या मतलब है भाई? बैंकर्स ऑफ बैंक का मतलब है, मान लो RBI है, RBI बोलेगा तो सामने जाके बैंक्स खुलेंगे, ठीक है। जैसे RBI ही बैंकों को कंट्रोल करता है। फॉर एग्जांपल मान लो आर किसी भी बैंक के पास सौ रुपये है, है ना, RBI बोलता है कि तुम सौ के सौ रुपये आगे जाके लोन पे नहीं दे सकते, है ना, लोन पे आप सिर्फ इसका कुछ परसेंट दोगे, इससे पहले आप रिजर्व रखोगे, रिजर्व रखोगे, रिजर्व कितना रखोगे, फोर परसेंट अलग से, एटीन परसेंट अलग से, इतना रिजर्व रखने के बाद अब बाकी का रेस्ट अमाउंट आप लोन पे दे सकते हो, है ना। इस तरीके से किसी भी बैंक को कंट्रोल कर देता है, सो that कि मनी फ्लो आगे बढ़ता जाता है, है ना। अब क-, अब यहाँ पर बैंक के एंड से भी तो कोई रिलेशन होगा, है ना। सो बैंक को अगर पैसों की नीड होती है तो वो सीधा RBI के पास जाता है, है ना। कुछ कोलेटरल रखता है, कुछ कोलेटरल रखेगा और कोलेटरल के बाद ये RBI यहाँ से पैसों को मूव कर देगी बैंक के बाद, ठीक है। कोलेटरल वहाँ जमा कर देंगे और पैसे इसके पास आ जाएंगे, ठीक है। इसीलिए इसे बैंकर ऑफ बैंक भी कहा जाता है। क्लियर है? ठीक है, तो ये कुछ है। इसके अलावा है जैसे फॉरेन एक्सचेंज कंट्रोल, ये भी इनका एक फंक्शन है, ठीक है। Foreign exchange control, foreign exchange control मतलब देखो मान लो यहाँ पर RBI है, RBI इंडिया के अंदर पैसा लाने और ले जाने का गेट है, है ना, इसकी मर्जी के अकॉर्डिंग कुछ नहीं होता। मान लो यहाँ पर टॉम क्रूज है, है ना, टॉम क्रूज को क्या लगता है, मुझे इन्वेस्टमेंट करना है कुछ हंड्रेड डॉलर्स इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करना चाहता है वो, है ना। अब इंडिया के इन्वेस्ट अंदर की जो मार्केट है ना इंडिया की, यहाँ पर, यहाँ पर क्या चलता है भाई, रुपी, यहाँ पर रुपी चलता है। बट यहाँ पर टॉम क्रूज तो डॉलर लेके आ रहा है, पर इस डॉलर का हमारे पास तो कोई काम नहीं है। तो टॉम क्रूज RBI को क्या बोलेगा, RBI को बोलेगा कि तुम मेरा डॉलर रख लो, है ना, तुम मेरा डॉलर रख लो और डॉलर के बदले में मुझे कुछ रुपीस दे दो। अब इसमें देखा जाता है एक्सचेंज रेट जो कि बनाए मैंने आप लोगों को बताया है, परचेजिंग पावर पैरिटी के अकॉर्डिंग भी और एक्सचेंज रेट के अकॉर्डिंग भी, है ना, कैसे बनते हैं दोनों वैल्यू। तो उस हिसाब से क्या करेगा, यहाँ से RBI डॉलर ले लेगा और RBI इसको दे देगा कुछ रुपीस। समझ में आया? इस तरीके से दोनों में एक्सचेंज हो जाएगा। अब जैसे ही एक्सचेंज होगा, अब ये टॉम क्रूज के पास पैसा आ गया, अब टॉम क्रूज पैसे को इन्वेस्ट करेगा इंडिया के अंदर, ठीक है। ये जो रुपीस इंडिया के अंदर पहले सौ रुपये फ्लोट कर रहे थे ना, क्योंकि टॉम क्रूज भी सौ रुपये लेके आया, तो अब कितना हो गया यहाँ पर, दो सौ रुपये हो गए, ठीक है। अब हो गए दो सौ रुपीज़ इंडिया के अंदर, सौ प्लस सौ, राइट। तो इंडिया के अंदर दो सौ रुपये फ्लोट कर रहे होंगे इंडिया के शेयर मार्केट के अंदर, राइट। तो अब हुआ क्या, इस ट्रांजैक्शन के अंदर RBI के पास एक जगह पर एक तिजोरी के अंदर डॉलर्स इकट्ठे होते जाते हैं। ये टॉम क्रूज ने लाया, अब ये डोनाल्ड ट्रंप लेके आ गया, है ना, अब ये, अ, एलोन मस्क लेके आ गया, ये कोई और बंदा लेके आ गया, है ना, ये वॉरेन बफेट लेके आ गए। तो इस तरीके से ये जो यहाँ पर डॉलर आ रहे हैं ना, डॉलर, यहाँ से जो डॉलर्स का फ्लो आ रहा है, वो डॉलर्स का फ्लो यहाँ से आगे रुपीस में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। यहाँ से डॉलर के रूप में आता है, यहाँ से डॉलर के रूप में आएगा अंदर, ओके, बट यहाँ से जैसे अंदर घुसेगा वो डॉलर के रूप में नहीं, रुपीस के फॉर्म में चेंज हो जाएगा, राइट। तो हो गया क्या, यहाँ पर छटनी होते हुए यहाँ पर RBI के पास रिजर्व इकट्ठे हो जाते हैं, इसको बोलते हैं फॉरेन रिजर्व्स, राइट। तो ये जो फॉरेन रिजर्व इकट्ठा करता है ये करता है RBI. तो ये मुसीबत के टाइम पे इंडिया को काम आता है ये फॉरेन रिजर्व।
समझ में आया? तो इंडिया का खजाने में से है ये फॉरेन रिजर्व। जिस भी कंट्री के पास जितना ज़्यादा फॉरेन रिजर्व होगा उस कंट्री के तरफ दूसरे कंट्री का जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो भी बढ़ता जाता है, उनका अट्रैक्शन बढ़ता जाएगा तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स बढ़ती जाएगी। ऐसा क्यों हो जाता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बढ़ जाती है? अब आप मान लो कि यहाँ पर एक कंट्री है ए बी सी, इस कंट्री में क्या हुआ, लोग बहुत पैसा डाल रहे हैं, है ना। जब लोग बहुत पैसा डालेंगे तो यहाँ पर होती है क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज, जैसे इकरा है, ओनिक्रा है, मूडीज है, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स है, ये सारे आ, ये अमेरिका के वो है, मतलब क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है। ये देखेंगे कि यार इस कंट्री के अंदर तो बहुत पैसा पुल ऑन हो रहा है, तो ये मतलब है इस कंट्री के, के अंदर डिमांड बहुत ज़्यादा है, है ना, और अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है, तो ये इसको एक अच्छा रैंक करेंगी। अच्छा रैंक करेगी तो क्या होगा, और जो बाकी के जितने इन्वेस्टर है, है ना, वो भी अट्रैक्ट होंगे और वो भी वापस से और पैसा लेके इधर पर पहुंच जाएंगे रैंक देख के, राइट। सो इस तरीके से जिस भी कंट्री में फॉरेन रिजर्व बढ़ता जाता है तो वो एफडीआई भी वहाँ पर इंक्रीज होता जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखना है। अब यहाँ पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट रोल है RBI का, ये रोल है, कहाँ गया पेन, ये रोल है PSL फोर्सिंग। PSL का फोर्सिंग या फिर आप बोलो PSL इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है। ये दोनों काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करवाती है, ठीक है। अब ये PSL पाकिस्तान का सुपर लीग नहीं है, ये हमारा PSL है ना। तो PSL का मतलब क्या होता है, प्रायोरिटी, एक यार ये पेन को क्या हो जाता है बीच बीच में यार, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग। यार मेरा पैड एक्चुअली मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत ना मेरा हाथ बैठा नहीं है, उस वजह से मैं थोड़ा फोर्स करता हूँ, जिस वजह से पेन कई बार काम करना बंद कर देता है। ओके, तो क्या कर रहे थे, हाँ, तो PSL का मतलब क्या है, priority sector lending. Priority sector lending को समझाता हूँ यार, है ना। देखो इंडिया के अंदर कुछ बैंक्स आएंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या होंगी, डोमेस्टिक बैंक्स, डोमेस्टिक के अंदर इंडिया की प्राइवेट सेक्टर भी होगी और पब्लिक सेक्टर भी होगी, ठीक है। पब्लिक मतलब इंडियन, ठीक है, और फॉरेनर्स भी होंगी, है ना, फॉरेनर बैंक्स भी होंगी, ठीक है। अब फॉरेनर्स बैंक तो प्राइवेट ही होंगी, है ना। और अब यहाँ पर ये समझ लो, RBI क्या करता है, ये जो बैंक्स है, है ना, यहाँ पर प्राइवेट भी है पब्लिक भी है, इन सब के सामने एक शर्त लग देता है कि ऐसा नहीं है कि आप इंडिया में एंटर करोगे, इंडिया में आपने बिजनेस करोगे और सीधा अपने मर्जी से कहीं पर भी आप बिजनेस करना शुरू करोगे, है ना। तो ये ऐसा बोलता है ठीक है, अगर आप, आप इंडिया में आ रहे हो ना, ठीक है, बट आपने अपने इन्वेस्टमेंट का हंड्रेड परसेंट आप लेके आ रहे हो, उसमें से कम से कम इक्कीस परसेंट से लेकर पच्चीस परसेंट तक, ये हाइपोथेटिकल बोल रहा हूँ, मान लो कि उन्होंने ऐसा बोला इक्कीस परसेंट से लेकर पच्चीस परसेंट तक आप लोगों ने प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में लगाना है। अब ये जो सौ में से सौ में से पच्चीस रुपये माइनस हो गया ना, अब इसके पास सिर्फ बचा सेवेंटी फाइव रुपीज़। अब सेवेंटी फाइव को ये अपनी मर्जी से इधर उधर लगा सकता है और इसमें से भी C R R S L R जैसे वैल्यूज़ कटेंगे अभी, है ना। फिर मान लो कि घूम फिर के इसके पास कितना पैसा बचता है, पचासी रुपये बचते हैं, है ना। अब ये पचास रुपये का बिजनेस इंडिया के अंदर शुरू कर सकता है। बट हमने बात करनी है कि ये प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग क्या होता है। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में RBI फोर्स करती है कि आपने इतना पैसा रूरल डेवलपमेंट, रूरल एरिया में भी लगाना है, ठीक है, रूरल एरिया को डेवलप करने के लिए भी लगाना है। ऐसा नहीं है कि आपने सारे के सारे ब्रांच सिटी में खोल दिए, है ना। तो यहाँ पर सिटी का डेवलपमेंट तो हो गया, बट विलेज उसका क्या, वो तो गिरता रहेगा। तो ऐसे में प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का जो पैसा होता है वो भी यहाँ पर लगता है। तो इस वजह से यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट होता है और विलेज में भी बैंक्स खुलती हैं। अब इन सब की वजह से क्या होगा, बैंक बूम खुलेंगी तो पब्लिक को इजीली फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगा, है ना। फाइनेंशियल असिस्टेंस मिला, फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगा तो वो लोग क्या करेंगे, बैंक अकाउंट खोलेंगे। बैंक अकाउंट खोलेंगे तो क्या करेंगे, लोन लेंगे। लोन लेंगे तो क्या करेंगे, फाइनेंशियल एक्टिविटी में आएंगे, है ना। फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में आएंगे तो जिस तरीके से वो centre, centre line of countries के साथ जुड़ जाती हैं, इसीलिए प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग को एक ही लाइन में अगर समझना हो तो ये एक प्रकार का बैरियर है किसी भी कंट्री, किसी भी बैंक्स के लिए कि आप पूरा पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते, आपने कोई छोटा सा अमाउंट अपने रूरल एरिया में भी इन्वेस्ट करना पड़ेगा, वहाँ पर डेवलपमेंट के लिए भी पैसा डालना पड़ेगा, तो उस चीज़ को बोला जाता है priority priority sector lending. I am sure कि आपको ये भी चीज़ समझ में आ गया होगा प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट रोल है RBI का, वो है short term lending. Short term short term lending. अब शॉर्ट टर्म लेंडिंग को समझो, शॉर्ट टर्म लेंडिंग क्या होता है। मान लो एक बैंक है, है ना, बैंक के पास एक कस्टमर आया, ठीक है, विजय माल्या। विजय माल्या आया और इसने बोला कि यार मुझे तो है ना वन थाउजेंड करोड़ डॉलर्स चाहिए, वन थाउजेंड करोड़ डॉलर्स चाहिए, है ना। तो अब वन थाउजेंड करोड़ डॉलर्स तो बैंक के पास सीधे से रहेंगे क्या? नहीं होंगे ना, बैंक के पास पैसे नहीं होंगे। तो बैंक यहाँ से अब क्या करेगा, RBI को अप्रोच करेगा, है ना। बैंक RBI को बोलेगा यार मुझे ना पैसों की ज़रूरत है, है ना, तो मुझे पैसों की ज़रूरत है, मेरे पास तो यहाँ पर पैसे ही नहीं है, है ना, नो मनी, नो मनी, इनके पास पैसा है ही नहीं। तो ये क्या करेगा, RBI इनको पैसे देगा, RBI इसको पैसे देगा, ठीक है। बट एक एक बात और बोलेगा, ठीक है मैं तुझे पैसे तो दे देता हूं अभी पर, पर ये शॉर्ट टर्म के लिए होगा, पहली बात है ना, शॉर्ट टर्म के लिए मैं पैसे आपको दे देता हूं, बट आपने इसके बदले में कुछ कोलेटरल रखना है। कोलेटरल क्या रखना है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी। जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी इनके पास है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी इनके पास जाएगा और उसके बदले में मनी देंगे ये, ठीक है, मनी इधर को आया। तो इस तरीके से रातों रात, है ना, एकदम से मान लो अभी कस्टमर आपके पास आया है, अभी के अभी कोलेटरल हो गया और अभी के अभी बैंक के पास ये पैसे एक हजार करोड़ डॉलर आ गए, तो इन्होंने अपने कस्टमर को दे दिए, राइट। तो इस तरीके से अगर किसी भी बैंक के पास एकदम से पैसों की शॉर्टेज हो जाती है और very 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 short term के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, तो बैंक क्या करती है, RBI से सीधा अप्रोच में पैसे ले लेती है। अब ऐसा नहीं है कि RBI से लेना है, बैंक क्या करती है, दूसरे बैंक से भी ले सकती है, ए बी सी बैंक से भी जाके ले सकती है, है ना। अब अगर ये बैंक के पास भी क्या होगा, इसको कोलेटरल रखना पड़ेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटी, है ना, गवर्नमेंट सिक्योरिटी इधर पर देगी तो ये यहाँ पर मनी देगी, है ना। तो ऐसे सिचुएशन को बोला जाता है कॉल मनी।
ठीक है, कॉल मनी का कॉन्सेप्ट। तो ये जो शॉर्ट टर्म लेंडिंग है ना, ये जो RBI करती है, this is nothing but call money, right. तो ये याद रखना कॉल मनी का कॉन्सेप्ट। कॉल मनी का कॉन्सेप्ट कई बार प्रीलिम्स में पूछा गया है, राइट। सो यहाँ तक मुझे लगता है कि सारे टर्म्स आपको क्लियर है, इतने मुश्किल टर्म्स थे नहीं। तो मैं नेक्स्ट में मूव होता हूँ। सो नेक्स्ट है concept of liquidity. Concept of concept of liquidity. अब यहाँ पर समझो Concept of Liquidity क्या होता है। Concept of Liquidity का मतलब होता है किसी भी चीज़ की tendency, tendency to change into cash, tendency to change into cash. अच्छा, कैश ही क्यों? क्योंकि कैश, अब अब मान लो कि आपने ए लेना है, बी लेना है, सी लेना है। ए है लैंड, बी है कार, सी है फोन, है ना। ये तीन अलग अलग कमोडिटी है, दिख रहे हैं, ठीक है। अब मुझे बताओ, आप इसको कैश ऑफर करोगे, एक्सेप्ट होगा? यस। अगर आप इसको भी कैश करके गाड़ी खरीदोगे, एक्सेप्ट होगा? यस। आप इसको भी कैश देके एक्सेप्ट करोगे, होगा? यस। बट अगर इस कैश के जगह मैं यहां पर मान लो मैं रख देता हूं गोल्ड, है ना। अब गोल्ड को हो सकता है ये भी एक्सेप्ट करे, ये भी एक्सेप्ट करे, और ये फोन लेने वाला छोटा लेंडर बोले यार नहीं, मैं कब गोल्ड को इधर उधर चेंज करता रहूंगा, नहीं तुम मुझे कैश ही दो, है ना। बट अगर इसके अलावा मैं इसके, इसके अलावा थोड़ा और बाइक, मेरे पास एक बाइक पड़ी है और मैं बोलता हूँ कि मेरा बाइक रख लो और मुझे दे दो लैंड, तो वो भी नहीं देगा। कार दे दो वो भी नहीं देगा, फोन दे दो वो भी नहीं देगा। समझ रहे हो? तो तीनों की चीज में क्या है, cash is most liquid product, most liquid product. अच्छा, लिक्विड का मतलब क्या है? ऐसा कोई चीज जिसको आप आसानी से किसी भी चीज को खरीद लो, आसानी से किसी भी चीज में कन्वर्ट करवा दो, वो उसकी लिक्विडिटी होती है, है ना। तो किसी भी चीज का कैश में कन्वर्ट होने की टेंडेंसी को लिक्विडिटी बोला जाता है, राइट। I am sure कि बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, कंफ्यूज होने का नहीं है इसमें भी कुछ, ठीक है। तो मैं आपको कुछ टर्म्स यहाँ पर बता देता हूँ, जैसे गोल्ड, गोल्ड हो गया, है ना। इसके अलावा जैसे money market account, money market account हो गया, ये भी इजीली कन्वर्ट हो जाते हैं वैसे, ठीक है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट हो गया, ये एक प्रकार के इंश्योरेंस मतलब इन्वेस्टमेंट होते हैं, ठीक है। ये एक प्रकार के इन्वेस्ट सॉरी इन्वेस्टमेंट्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा टाइम डिपॉजिट हो गया, ये होते हैं हाई लिक्विडिटी, हाई इनकी हाई लिक्विडिटी होती है, ये चीज़ें इजीली कैश पे कन्वर्ट हो जाती हैं। आप कहीं पर भी जाके मुथूट फाइनेंस में गोल्ड दे दो तो पैसा मिल जाएगा, है ना। मर्गी मनी मार्केट में जो तुम्हारा मनी अकाउंट है वहाँ पर जाके मनी ले लोगे पैसा मिल जाएगा। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट दोगे तो उसके बदले में जितना इन्वेस्टमेंट है पैसा मिल जाएगा। टाइम डिपॉजिट है, जैसे ही टाइम कंप्लीट हो गया आपका एफडी के अंदर, आप एफडी कन्वर्ट करवा दो, पैसे भी निकालो। इनकी हाई लिक्विडिटी है, ठीक है। इसके अलावा जैसे और होते हैं, मान लो कि जैसे कार हो गई, बाइक, लैंड, बिल्डिंग, अगर आप इनका कैश बनाना चाहते हो ना, थोड़ा मुश्किल है। ऐसा नहीं है कैश नहीं बनेगा, थोड़ा मुश्किल होता है। टाइम पहले डीलिंग करनी पड़ेगी, एडवर्टीजमेंट करना पड़ेगा, इधर दो चार बंदों को पूछना पड़ेगा, है ना। बड़े मुश्किल से जाके कहीं पर जाके आपको कैश मिलेगा, मतलब लिक्विडिटी है पर टाइम टेकिंग होता है, ठीक है। तो इसको बोला जाता है लो लिक्विडिटी। इन प्रोडक्ट की लो लिक्विडिटी होती है, ठीक है। तो I am sure कि Concept of Liquidity भी समझ गए आप। बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, ऐसा नहीं है कि यही मेन टॉपिक है, ये यहाँ पर सिर्फ RBI के रोल बता रहा हूँ, तो मैं इसको ज़्यादा एक्सपेंड नहीं करूँगा, क्योंकि ये जब मेन ये टॉपिक आएगा उस वक्त भी तो कुछ छोड़ना पड़ेगा कि नहीं पढ़ने के लिए, है ना। तो, तो बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। आमतौर पे मुझे ये भी नहीं बताना चाहिए ताकि आपको बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट नॉलेज ना मिले, बट समटाइम दिमाग में रह जाना चाहिए, जब आप मेन टॉपिक पढ़ रहे होंगे वहाँ पर याद आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है CRR, cash reserve ratio. Cash reserve ratio, ठीक है, कैश रिजर्व रेशियो। अब कैश रिजर्व रेशियो होता क्या है, इस चीज़ को समझो।
ये तो एक बार ये क्या होता है, RBI फोर्स करता है, ठीक है, फोर्स्ड बाय RBI. ये RBI के इंस्ट्रक्शन है, रिक्वेस्ट नहीं होता है, ठीक है। ये आपको रिजर्व करना ही पड़ता है, CRR 4% रिजर्व करना पड़ता है आपको, ठीक है। उसके क्योंकि हो सकता है कि आपकी बैंक कहीं पर डूब जाए, आपका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है, कस्टमर्स नहीं आ रहे, उस केस में आपके बिजनेस बैंक के पॉलिश के लिए कुछ पैसे होने ज़रूरी है, है ना। तो ये आमतौर पे कैश पे ही होता है, ठीक है, सिर्फ कैश के रूप में लिखा जाता है, इसीलिए समटाइम इसे डेड मनी बोला जाता है, ठीक है। अब डेड मनी का मतलब क्या है, इसमें आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता। इस इसे रख रख के जितनी पैसे की वैल्यू गिर रही है या फिर बढ़ रही है, वो बैंकों का लॉस होता है। तो ये जो कैश होता है CRR के रूप में, इसे एक लॉस एसेट भी बोला जाता है, ठीक है। ये आपको लॉस देता है बार बार। क्लियर? अब देखो मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ कि ये है क्या चीज़। यहाँ पर एक बैंक होती है, ठीक है। बैंक में होता क्या है, यहाँ से पैसा आता है, ये होते हैं डिपॉजिटर, मेरे और आपके जैसे लोग जो पैसे बैंक में अपने अकाउंट में डालते हैं, है ना। अब बैंक यहाँ से पैसे आगे देती है, ठीक है, लोन के रूप में, ठीक है। अब ये लोन के रूप में देगी। अब ये कुछ टाइम के बाद लोन का पैसा इनके पास आएगा, ठीक है। मान लो कि यहाँ से सौ रुपये डिपॉजिट में गए थे, है ना, ये पैसे यहाँ पर, अब ये पैसे आगे जाते हैं, है ना, और ये सौ रुपये के साथ प्लस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और देते हैं बैंक को, तो बैंक के पास यहाँ पर वन ट्वेंटी फाइव हो गया, वन ट्वेंटी फाइव में से फाइव रुपीज़ ही आपको इंटरेस्ट देंगे, है ना। अब ये जो यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज़ रह गया, ये होता है इनका अर्निंग, ठीक है, बैंक की अर्निंग होती है। अब आप यहाँ पर ये चीज़ समझो, ये जो सौ रुपये मैंने बोला ना कि इसने सौ के सौ यहाँ दे दिए, बैंक RBI ये करने के लिए मना करता है कि आप सारे के सारे पैसे नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ये जो डिपॉजिट में पैसे आते हैं ये दो तरीके से आते हैं। एक तो डिमांड ड्राफ्ट डिमांड डिपॉजिट के रूप में, और एक होता है टाइम डिपॉजिट्स। ठीक है, डिमांड डिपॉजिट और टाइम डिपॉजिट, दो तरीके से पैसे आप जमा करते हो। ये पैसे मान लो कि अब यहाँ पर जमा हो चुके हैं कितने, एक हज़ार रुपये, है ना। अब बैंक बोलेगा कि आप यहाँ पर एक हज़ार रुपये नहीं रख सकते, एक हज़ार रुपये आगे नहीं दे सकते। आपको सबसे पहले यहाँ पर कुछ पैसा सिक्योर करना पड़ेगा CRR के रूप में चार परसेंट। ठीक है, तो इसका चार परसेंट कितना हुआ, ठीक है, चार सौ, चार परसेंट लिखने भूल गया। ठीक है, तो चार परसेंट कितना हो गया, चालीस रुपये। ओके, तो ऐसे केस में ये जो CRR है ये तो आपको अपने पास रखना ही पड़ेगा, बाकी का पैसा आप सीधा आगे दे सकते हो, बट उससे पहले आपको एक और चीज़ करना पड़ेगा। आपको ट्वेंटी या फिर एटीन परसेंट के करीब है अभी, ठीक है, एटीन परसेंट के करीब SLR भी रखना पड़ेगा। तो बाकी का जो पैसा होता है आप लोन पे दे सकते हो। तो ये जो बीच में पैसा आपको रखने के लिए बोला जा रहा है ना, वो कैश के रूप में, उसको बोलते हैं CRR। और कैश, ये सारी चीज़ें डिटेल्स मैंने आपको बता दी है। समझ में आया CRR भी क्या होता है? मुश्किल नहीं था CRR भी। ओके, सो नेक्स्ट है SLR। SLR भी सेम है, किसी बैंक के पास पैसे होंगे, मान लो हंड्रेड रुपीज़, यहाँ से डिपॉजिट में पैसे आएंगे, आए होंगे, है ना। डिपॉजिट में भी कौन कौन से, डिमांड डिपॉजिट, डिमांड डिपॉजिट और टाइम डिपॉजिट। ठीक है, अब जब ये पैसे में यहाँ पर पैसे सौ रुपये आ गए, इस सौ रुपये में से बैंक कुछ पैसे अपने खर्चे निकाल देगा, जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, सैलरी हो गया, टेबल खरीदना है, पेंटिंग करवाना है बिल्डिंग का, है ना, वो सब निकाल के बैंक के पास एटी रुपीज़ बचते हैं।
ठीक है। ये 80 रुपीज़ जो बचे हैं ना, इसको बोलते हैं net demand and time liability, ठीक है। ये जो पैसा आप डिपॉजिट के रूप में बैंक के पास दे रहे हो ना, ये आपके लिए तो एसेट है, बट बैंक के लिए हो जाता है लायबिलिटी, ठीक है। ये शब्द याद रखना, बैंक के लिए होता है लायबिलिटी, इसीलिए बोला जाता है नेट, जो net demand and time liability, कौन सा, डिमांड डिपॉजिट और टाइम डिपॉजिट वाली लायबिलिटीज, राइट। सो एनडीटीएल इनके पास बच जाता है। अब इस एनडीटीएल में से वो CRR कितना काटा था ऊपर, CRR काटा था 4% और SLR काटेंगे 18.5% या फिर 18% के करीब, राइट। जितना ये बाई मॉनेटरी पॉलिसीज में बोला गया होगा उतना कटता है, और ये पैसा आगे जाके लोन में चला जाएगा, बाकी का रेस्ट पैसा लोन में चला जाएगा। CRR तो आप समझ गए, अब समझते हैं कि ये SLR का क्या फॉर्म फंडा है। देखो SLR को, क्योंकि CRR में क्या होता है ना, बैंक का लॉस होता है, ये तो टोटल लॉस है, इसको तो हम डेड मनी बोलते हैं, है ना। अब इसके वजह से जब बैंक्स को लॉस हो रहा होता है ना, तो बैंक्स ने रिक्वेस्ट किया कि कुछ तो ऐसा करो कि हमारे पास कुछ अर्निंग भी हो इसके अलावा, क्योंकि इतना तो हमको लॉस पे ही जा रहे हैं हम लोग, है ना। तो RBI ने बोला ठीक है, एक SLR का आपका 18% का और रिजर्व होगा, उस रिजर्व को आप इन्वेस्ट भी कर सकते हो, बट ऐसा नहीं है आपने आपने किस कुछ भी शेयर खरीद ली है, ऐसा नहीं होता है। या तो आप क्या करोगे, गोल्ड में इन्वेस्ट करोगे, या तो आप कैश में, या तो आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करोगे, जीसेक बोलते हैं इसे, ठीक है। सो होता क्या है, जो गोल्ड और सिक्योरिटीज़ में ज़्यादातर पैसे रखे जाते हैं, बिकॉज कैश को तो वापस रिजर्व रखना पड़ेगा, तो ये कैश तो वापस से डेड मनी जैसा परफॉर्म करेगा, है ना, क्योंकि इधर उधर तो रख नहीं सकते। तो ज़्यादातर अगर कंपनी उठ रहा है तो जो अगर गोल्ड का रेट उठ रहा है तो लोग गोल्ड में, बैंक्स गोल्ड में रखते हैं, बट गोल्ड से भी ज़्यादा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में रखते हैं, क्योंकि यहाँ पर पैसा बढ़ता ही बढ़ता है। अब आप बोलोगे सर तो गोल्ड में भी बढ़ सकता है, पर गोल्ड में डिपेंड करता है ना, है ना, डिपेंड करता है ना। हो सकता है कि अब गोल्ड का गोल्ड का रेट गिर रहा हो, उस वक्त में बैंक को लॉस हो जाएगा ना, बट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में अगर 2% बोला है गवर्नमेंट ने तो 2% मिलता ही जाएगा जब तक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ आपके पास है। तो ज़्यादातर बैंक यहाँ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करने की कोशिश करती है। तो SLR और CRR में क्या डिफरेंस है भाई, ये इन्वेस्टेबल है और ये इन्वेस्टलेस है। इसके अंदर अर्न प्रॉफिट जनरेट किया जा सकता है, बट CRR में प्रॉफिट जनरेट नहीं किया जा सकता। ये छोटी-छोटी बातें हैं, इन चीज़ों को याद रखना, क्योंकि ये चीज़ें बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती हैं जब आप ये इस रिस्पेक्ट में ये सारी चीज़ें पढ़ने लग पड़ोगे तो, ठीक है।
ओके, सो मुझे लगता है कि आज वीडियो ना थोड़ा लंबा हो गया है, तो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट भी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ओके, सो जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ प्लीज़ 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 उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। अगर आपको इसका स्टडी मटेरियल चाहिए तो Shom IAS का Telegram चैनल पे आके मुझे रिक्वेस्ट करना, वो, वो उसका मैं पीडीएफ बना के आपको दे दूंगा कंपाइल करके। ओके, तब तक के लिए प्लीज़ स्टडी हार्ड, डिसिप्लिन के साथ स्टडी कीजिए, टाइम टेबल अच्छे से मेंटेन कीजिए और जो भी क्वेश्चंस है वो में से क्वेश्चन पुट ऑन कीजिए। अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आप किसी को सजेस्ट भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं चैनल को। इससे हमको हेल्प होती है, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि चलो छोटी सी चीज़ें हैं, बट उससे पहले हमें लेक्चर तैयार करना होता है, ये सारी चीज़ें एडिट करनी पड़ती है, डालनी पड़ती है, है ना। सो वो हमारे एफर्ट्स लगते हैं इसके अंदर। उस एफर्ट्स के बदले में अगर आप लोग पढ़ते हो तो वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात हो जाती है, राइट। सो जितने से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसका फ़ायदा उठाएंगे हमारे लिए उतना ही बढ़िया रहेगा। सो सो that आप इसे शेयर कर सकते हैं। Okay, till then God bless you, work hard.